क्या घर की बहु को तियो हार मनने का अधिकार नहीं होता? मंजुशा जी हॉल में सोपे पर बैठ कर अपनी सहलियों को होली के मैसेज भीज रही थी रसोई से विभिन प्रकार के पकवानों के खुश्पू आ रही थी बीज-बीज में जब जान पहचान वाले घर आ रहे थे तो उनके सामने मालपूआ, गुजिया, आलू दम, पूरी और मिठाईया वगरा परोज कर उनकी खातिरदारी भी की जा रही थी बाहर आंगन में परिवार के लोग होली खेल रहे थे परचित और रिष्टेदार भी आते ही उनकी टोली में शामिल हो जाते थे मनजुशा जी ने जब फोन रखा तो उनकी बहु तुलिका पर उनकी नजर पड़ी उसे देखते ही वो मुस्कुरा पड़ी उनकी बहु गुलाबी रंग की साड़ी में बहुत प्यारी लग रही थी उसके गोरे गालों पर लाल, हरे, पीले रंग के गुलाल बहुत खिल रहे थे मनो बहु के चेहरे पर इंदर धनुश के रंग चा गए हो वो अपने पती निखिल और ननत के साथ खुब मस्ती कर रहे थी एक और मन्जुशा जी के पती मोडली धर जी अपने हम उम्र लोगों के साथ होली खेल रहे थे आज मन्जुशा जी के आगन में खुशियों के रंग चारों और बिखरे हुए दिखाई पड़ रहे थे मन्जुशा जी का मन एक सुकून से भर उठा तब ही कजरी रसोई से बाहर आई और उनके सामने विनमर शब्दों में बोली अम्मा जी आप भी कुछ खा लीजिये मन्जुशा जी ने मुस्कूराते हुए कहा बच्चो ने खा लिया तो कजरी बोली नहीं अम्मा जी सभी लोग कह रहे थे कि आपके साथ ही बैट कर खाएंगे मन्जुशा जी ने कहा तो फिर थोड़ी देर बाद हम खा लेंगे कजरी रसोई में चली गई तो मन्जुशा जी ने पीछे से उसे आवाज लगाते हुए कहा कजरी तू भी खा ले और कामखत्म हो गया हो तो बच्चों के लिए भी पकवान और मिठाइयों में से लेकर तू भी घर चले जा तेरे बच्चे भी तेरी राह देख रहे होंगे यह सुनकर कजरी का मुख प्रसननता से खिल उठा कजरी लोगों के घरों में खाना बनाने का काम करती थी और आज होली वाले दिन मनजुशा जी ने उसे काम करने के लिए बुला लिया था क्योंकि वह नहीं चाहती थी कि नई बहु की पहली होली सारे दिन पकवान बनाने में ही बिते वैसे तो सास बहु ने मिलकर बहुत सारी तैयारिया करवा दी थी फिर कजरी ने आगे का काम समभाल लिया था कजरी जब अपने घर चली गई तो मंजूशा जी को अपनी पहली होली याद आने लगी उस समय उनके पती शहर में काम करते थे और उन्हें गाव आने के लिए ज़्यादा लंबी चुटी नहीं मिल पाई थी होली के दो दिन पहले ही उनकी सास ने उन्हें अपने कमरे में बुलाया और आदेश देते हुए बुली बहु गाव में हमारा बहुत मान सम्मान है होली वाले दिन तुम्हारे ससुर्जी के दोस्त दूर दूर से आते हैं उपर से सभी रिष्टिदार यहां होली मनाने आते हैं इसलिए इस बार सारा इंतजाम तुम्हें ही देखना होगा बहु तुम होली में दिन भर रसोई में ही रहना और जो लोग तुम्हें रंग लगाने आएं चुपचाप आंगन में निकल कर रंग लगवा लेना और फिर रसोई में चली जाना होली में दिन भर बहुत सारे महमान आते हैं तो तुम्हें सारे पकवान अकेले ही बनाने होंगे नई बहु की पहरी होली थी वो रुवासी हो गई और फिर होली बाले दिन मंजुशा जी सारा दिन रसुई में ही लगी रही उनके पती भी घर पर नहीं थे जो उनका साथ देते ससुर्जी तो घर के मामले में कुछ बोलते ही नहीं थे और चुकी वो नहीं बहु थी इसलिए सासुमा की बात का विरोध नहीं कर पाई हाँ यह बात और थी कि कुछ सालों के बाद वो पती के साथ शहर चली आई थी और उसके बाद उन्हें होली वाले दिन इतना ज़्यादा काम नहीं करना पड़ता था और वो भी त्योहार का आनंद उठा पाती थी लेकिन उन्होंने अपने बेटे निखिल के जन्म के समय ही तै कर लिया था कि जब उनकी बहु आएगी तब वो उसे ऐसी परिशानी नहीं उठाने देगी अज तुलिका को हस्ते मुस्कुराते हुए त्योहार का आनंद लेते देखकर मन्जुशा जी की आँखों के कोर नम हो चले थे लेकिन उनके हिर्दे में आनंद की लेरे उमड रही थी कि परिवार का प्रतेक सदस्य त्योहार का आनंद ले पा रहा था वरना कई परिवारों में तो घर की बहु सारा दिन रसोई में ही लगी रह जाती है और त्योहार तो केवल नाम मात्र के लिए ही मना पाती है लेकिन उनके घर में ऐसा नहीं था तभी तुलिका हंसते हुए हाथों में गुलाल लेकर आई और उसने अपनी सास के पैर छुकर उनके चेहरे को गुलाल से रंगा और कहने लगी मम्मी जी आप यहां अकेली खड़ी होकर क्या कर रही है चलिए वहाँ चलकर होली खेलते हैं बहु के उत्साह को देखकर मंजुशा जी खुशी खुशी उसके साथ सभी लोगों के बीच में चल पड़ी जैसे ही वो आंगन में पहुँची तो उनकी पड़ोसन भी वहाँ आ पहुची पहले उन्होंने मंजुशा जी को रंग लगाया फिर कहने लगी कि इस बार तो बहु आ गई थी फिर भी तुमने कजरी को बुलाया अरे बहु के आने के बाद तो सारे पकवान उससे ही बनवाने चाहिए थे न विकार में कजरी को बुला कर तुमने रुपए बरबाद किये आज बहु जिम्मेदारी नहीं उठाएगी तो देखना आगे चल कर बहुत लापरवाह बन जाएगी मुझे देखो मेरी बहु को सुबह से अभी तक रसोई से सिर निकाल कर बाहर जाकने तक की फुर्सत नहीं मिली है शाम तक उसे रसोई में ही रहना होगा मंजुशा जी ने थोड़े रोश भरे शब्दों में कहा क्यों क्या नई बहु को तिवहार मनाने का अधिकार नहीं होता है जो हर समय वो रसोई में ही रहे ऐसे में तो तुम्हें उसकी मदद करनी चाहिए अगर महमान ज्यादा आने वाले हैं और पकवान ज्यादा मात्रा में बनाना है तो फिर तुम्हें भी किसी खाना बनाने वाने को बुला लेना चाहिए था वैसे भी किसी गरीब को मदद के लिए बुला लेने से उसका त्योहार भी अच्छा बन जाता है उनकी पढ़ोसन बोली नहीं बहु को ही दिन भर रसुई में लगे रहना चाहिए यह सारा काम बहु का होता है जब मैं बहु थी तो मैं भी तेवहार वाले दिन दिन भर रसुई में ही लगी रहती थी मनजुशा जी ने बात को पकरते हुए कहा तब तो तुम अच्छे से समझ सकती हो कि एक बहु तिवहार वाले दिन तिवहार मनाने के लिए कैसे तरस कर रह जाती है जो तुमने जिला दूरभागी से तुम्हारी बहु भी अब वही जिल रही है मैंने भी तो यही सब जिला था लेकिन सास बनने के बाद मैंने अपनी बहु के लिए परिस्थितिया बदल ली लेकिन तुम नहीं बदल पाई ये सुनकर उनकी पड़ोसन को अपनी गलती का एसास हुआ और वो कहने लगी तुम सही कह रही हो मैं अभी जाकर बहु की मदद कर देती हूँ फिर काम जल्दी निप्टा कर हम सब साथ में होली खेलेंगे हर साल तो उसे काम से फुर्सत ही नहीं मिलती थी लेकिन आज मेरी बहु भी होली जरूर खेलेगी यह सुनकर मंजुशा जी मुस्कुरा उठी उन्होंने ना केवल अपने घर में बदलाव लाया बलकी पडोसन की सोच को भी बदल कर रख दिया था पीछे खड़ी उनकी बहु गर्व से अपनी सास को देख रही थी वो बहुत भावुख हो गई और पीछे से आकर अपनी सास से लिपटते हुए कहने लगी मा आप बहुत अच्छी है जो बहु के बारे में इतना सोचती है मनजुशा जी ने प्यार से उसके माथे को सहलाते हुए कहा बहु इसमें अलग से सोचना क्या है हमें ये सोचना चाहिए कि अगर बहु की जगा हमारी बेटी होती तो हम उसकी खुशी के लिए क्या क्या करते बस फिर कभी भी बहु के साथ गलत वेभार नहीं हो सकता तभी पीछे से मनजुशा जी के पती ने आवाज लगाते हुए कहा अरी भाग्यवान अब सारा समय रंग ही खेलती रहेंगी या पेट में दोड रहें इन चूहों के लिए भी कोई इंतजाम हुआ है मनजुशा जी ने हस्ते हुए कहा आप लोग हात मुद होकर चलिये खाना बिल्कुल तयार है उसके बाद सभी ने पकवानों का मज़ा लेते हुए त्योहार मनाया मनजुशा जी ने अपनी सूझ भूच से त्योहार वाले दिन सभी की हुली यादगार बना दी थी दोस्तों त्योहार में हर कोई खाना बनाने वाली न भी बुला पाए तो ऐसे में काम बढ़ जाने पर परिवार के लोगों को मिल जूल कर सारे काम निप्टा लेने चाहिए ताकि हर कोई काम से फ्री होकर त्योहार मना पाए अक्सर यह देखा जाता है कि परिवार की आउरते किसी भी त्योहार में ज्यादा तर समय रसोई में ही लगी रह जाती है वैसे तो घर की आउरते हर रोज रसोई का काम अकेले ही करती है लेकिन त्योहार में ज़्यादा पकवान बनने की वज़े से काम बहुत बढ़ जाता है और अगर सोच कर देखा जाए तो उस दिन घर के पुरुशों की भी चुट्टी रहती है ऐसे में सभी लोगों को मिल जूलकर रसोई का काम निप्टा लेना चाहिए ताकि घर की औरते भी रसोई से निकल कर त्योहार का आनंद उठा सके वैसे भी त्योहार का आनंद तो सबके साथ ही आता है तो फिर घर की औरते इस आनंद से बंचित नहीं रहनी चाहिए न अच्छा चलिए आप बताईए कि क्या आपको तिवहार मनाने का मौका मिलता है और आप सभी को मेरी तरफ से होली की बहुत शुब कामना है